सभी लोगों को नमस्कार। मैं अभिमन्यु प्रसाद, सहायक प्राचार्य, प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ। जैसा कि सभी लोग जानते हैं, प्राविधिक शिक्षा परिषद उत्तर प्रदेश लखनऊ सम सेमेस्टर वार्षिक परीक्षा 2021 को ऑनलाइन माध्यम से पहली बार आयोजित करा रहा है। दो दिन की परीक्षाएँ पूर्ण हो चुकी हैं। इन दो दिनों की परीक्षाओं में छात्रों द्वारा तमाम तरह की परेशानियों का सामना करना पड़ रहा है, जिसको ध्यान में रखते हुए यह वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है, जिसमें मैं मोटा मोटी कुछ स्टेप्स बता रहा हूँ जिससे छात्रों की समस्याएँ निश्चित रूप से कम हो जाएँगे अब वो सुचारू रूप से परीक्षा, आगे की परीक्षा दे पाएँगे। इस परीक्षा की बात किया जाए, ऑनलाइन परीक्षा में आपको बेसिकली एक यूजर आईडी और password की जरूरत है और साथ ही साथ आपको यह पता होना चाहिए कि आपका किस दिन किस टाइम कौन से विषय का पेपर है। तो सबसे बेहतर तरीका यह है कि आप अपना time table, user ID, password note कर कर अपने पास रख लीजिए, कहीं कागज पे किसी भी चीज पे रख के अपने पास रखिए, ताकि परीक्षा के दिन आपको कहीं दूसरी वेबसाइट पे या यूराइज पोर्टल पे लॉगिन करके जानने की जरूरत ना पड़े। आप सीधे परीक्षा की वेबसाइट पे जाइए और वहां पे अपना यूजर आईडी password डालिए और आप अपना परीक्षा दे सकते हैं। अब यूजर आईडी password आपको मिलेगा कैसे? यूजर आईडी password तीन तरीके से आपको प्राप्त हो सकता है। यदि आपने अपना mobile number, email ID URISE portal पे सही डाला हुआ है तो आपको मोबाइल और ईमेल के माध्यम से भी यूजर आईडी password प्राप्त हो जाएगा। इन केस यदि आपका मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी गलत है तो आप यूराइज पोर्टल पे स्टूडेंट लॉगिन कीजिए। स्टूडेंट लॉगिन में एग्जाम टाइम टेबल का ऑप्शन दिया, उस पर क्लिक करेंगे आप तो वहां पे आपका पूरा यूजर आईडी, password, साथ ही साथ पूरा टाइम टेबल, किस दिन किस विषय की कितने बजे परीक्षा है, यह आपको पता चल जाएगा। यह पता चलने के बाद सबसे बेहतर होगा कि आप इस सारी चीजों को एक कागज पे नोट कर लीजिए और नोट करके अपने पास सुरक्षित रख लीजिए, ताकि भविष्य में इसके बाद परीक्षा के समय कभी भी आपको यूराइज पोर्टल पे स्टूडेंट लॉगिन करने की जरूरत ना पड़े। अब आपको यूजर आईडी password पता चल चुका है। आप उसके बाद से अधिकांश बच्चे, पॉलिटेक्निक के अधिकांश बच्चे जो है वो अपनी परीक्षा मोबाइल पे दे रहे होंगे, इसलिए इसमें मैंने सारे स्क्रीनशॉट मोबाइल पे खुद एक मॉक टेस्ट करते हुए मैंने यहाँ पे लगाया है। ये हमारे मोबाइल का होम स्क्रीन का पेज है, जिसमें आप सिंपल क्रोम पे क्लिक करेंगे और क्रोम पे क्लिक करने के बाद एड्रेस बार में आप यहाँ पे एरो देख रहे होंगे ब्लैक कलर की। यहाँ पे आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, आपको यहाँ पे लिखना है U P B T E exam E X A M exam dot लगाना है, फिर I N in U P B T exam dot in इतना टाइप करके एंटर कर देना है। आपको कहीं भी यूराइज पोर्टल पे जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना कहीं से लिंक की ज़रूरत पड़ेगी परीक्षा के लिए। आप simple U P B T exam dot in लिख के टाइप कीजिए एड्रेस बार में। क्रोम पे क्लिक करने के बाद ये पेज खुलेगा बगल वाला, वहाँ पे आपको टाइप करना है और टाइप करने के बाद सिंपल एंटर कर देना है। एंटर करते ही आपको ये इस तरह का एक बॉक्स दिखेगा, लिखा रहेगा I am not a robot, I am not a robot. उसके बगल में एक छोटा सा बॉक्स बना रहेगा, उस बॉक्स पे टिक कर देना है। मोबाइल से दे रहे होंगे तो हाथ से वहाँ पे टच कर देंगे। टच जो ही करेंगे यहाँ पे नीचे आ जाइए, यहाँ पे ये ग्रीन कलर का आ, सही का निशान बन जाएगा। उसके बाद से आपको सबमिट बटन पे क्लिक कर देना है। सबमिट बटन पे जो ही आप क्लिक करेंगे ये आपका एग्जाम वाले पेज का होम पेज खुल जाएगा, जिसमें ये ऊपर Uttar Pradesh board of technical education लिखा रहेगा, नीचे लॉगिन आईडी password मांगेगा और कंटिन्यू आपको क्लिक करना होगा। अब लॉगिन आईडी की बात है तो लॉगिन आईडी सभी बच्चों के लिए उनका एनरोलमेंट नंबर को ही लॉगिन आईडी बनाया गया है। तो यहाँ पे लॉगिन आईडी भी याद रखने की जरूरत नहीं है, ना कहीं से वो परेशान होने की जरूरत है। यहाँ सिंपल आपका जो एनरोलमेंट नंबर है वही आपका लॉगिन आईडी है। password, password आपने जो मोबाइल पे यदि मिल गया है या ईमेल पे मिल गया है, कहीं मोबाइल ईमेल पे नहीं मिला है तो आपने यूराइज पोर्टल पे स्टूडेंट लॉगिन करके पता कर लिया है, वो एक पाँच डिजिट का नंबर है, उसको आपने नोट करके रख लिया है, वो यहाँ पे क्या करना है, एंटर करके कंटिन्यू पे यहाँ पे क्लिक कर देना है। जो ही आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे ये आपका एक पेज खुल जाएगा, रजिस्ट्रेशन पेज इसको बोलते हैं, एग्जामिनेशन रजिस्ट्रेशन फॉर्म, जिसमें आपका बेसिकली यहाँ पे लॉगिन आईडी, आपका नाम, मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी सब कुछ दिखेगा। और साथ ही साथ नीचे आपका जो है कि ब्रांच का नाम, कौन सा सेमेस्टर है और कौन कौन सा पेपर, यहाँ पूरे पेपर जो जो पेपर होंगे आपके पूरी की पूरी लिस्ट आ जाएगी। फिर नीचे आएँगे तो लिखा है I agree the above details are correct. यहाँ पे आपको जो छोटा सा बॉक्स दिख रहा है यहाँ पे आपको टिक कर देना है, जो मैंने यहाँ रेड कलर से सही का निशान मारा हुआ है, यहाँ पे आपको टिक करना है और फिर आपको क्लिक कर देना है प्रोसीड एप्लीकेशन पे। प्रोसीड एप्लीकेशन पे जो ही क्लिक करेंगे आपके मोबाइल में मैसेज आ जाएगा, वहीं पे अगली स्क्रीन पे आ जाएगा। तुरंत जो ही क्लिक करेंगे, thank you, your application is now complete, kindly log in again for face training. इसके बाद से आपको दोबारा से वही लॉगिन आईडी मतलब एनरोलमेंट नंबर और वो पाँच डिजिट का जो password आपको आपने नोट कर रखा है उसको दोबारा से डालने की जरूरत पड़ेगी। फिर से आप जो ही लॉगिन अगेन पे क्लिक करेंगे ये दोबारा से पेज खुल जाएगा।
और यहाँ पे आपको लॉगिन आईडी में एनरोलमेंट नंबर और password में जो पाँच डिजिट का आपने नोट किया हुआ है वो डाल के फिर से कंटिन्यू जब करेंगे तो कंटिन्यू करते ही ये आपसे पूछेगा कि आपसे परमिशन मांगेगा कि मैं आपका कैमरा और माइक्रोफोन यूज़ करना चाहता हूँ। यहाँ पे बहुत से बच्चे अलाउ की जगह पे ब्लॉक कर दे रहे हैं, जिसकी वजह से उनका फ़ोटो नहीं खींच पा रहा है, फ़ोटो फ़ोटो फेस ट्रेन नहीं हो पा रहा है, जिसकी वजह से वो आगे बढ़ ही नहीं पा रहे हैं। तो यहाँ पे ये आपको हमेशा ध्यान रखना है, यहाँ पे अलाउ पे क्लिक कर देना है। जो ही आप अलाउ पे क्लिक करेंगे आपका कैमरा ऑन हो जाएगा और कैमरा ऑन होते ही इस तरह से ऊपर वाले बॉक्स में आपकी फ़ोटो दिखने लगेगी। और यहाँ पे टेक फ़ोटो, जहाँ पे ये एरो लाल कलर का तीर का निशान बना हुआ है, इसका टेक फ़ोटो पे क्लिक करते ही पहले बॉक्स में आपकी फ़ोटो आ जाएगी। ये ध्यान रखिएगा। अब बहुत से बच्चों की ये शिकायतें हैं कि सर टेक फ़ोटो पे क्लिक करने पे हमारी फ़ोटो नहीं आ रही है। वो फ़ोटो इसलिए नहीं आ रही है क्योंकि मैंने बहुत से स्क्रीनशॉट देखे हैं जिसमें वो फ़ोटो क्लियर नहीं है। फ़ोटो क्लियर नहीं है का मतलब ये है कि आपके पीछे लाइट है जिसकी वजह से आपका पूरा चेहरा काला दिख रहा है या क्लियर नहीं दिख रहा है, वो कैमरा आपको सही से उस फ़ोटो को ले नहीं पा रहा है। तो इससे उजाले में, रोशनी में यदि यह कार्य आप करेंगे तो आपको इस तरह की दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद जो ही आपका जो है कि एक फ़ोटो इस बॉक्स में आ जाए, दोबारा से आपको दो दो बार टेक फ़ोटो पे क्लिक करना है। पहली बार पे क्लिक करेंगे तो इस पहले बॉक्स में फ़ोटो आपकी आ जाएगी और ये फ़ोटो यहाँ पे दिखती रहेगी। फिर दोबारा से जब टेक फ़ोटो करेंगे तो यहाँ पे दूसरे बॉक्स में भी आपकी फ़ोटो आ जाएगी। जो ही फ़ोटो दोनों ही बॉक्स में फ़ोटो आ जाएगी, अपने आप ये आपके पास मैसेज तुरंत डिस्प्ले होगा, your face training is complete, kindly kindly preview your application now, also re log in for taking mock test. इसका मतलब यहाँ तक आपने यदि काम पूरा कर लिया है, इसका मतलब कि आपका रजिस्ट्रेशन पूरा हो चुका है। अब जब रजिस्ट्रेशन पूरा हो चुका है तो आप अगला स्टेप जो है वो है मॉक टेस्ट का। इसके बाद से जो ही आप click click to preview application form करेंगे, ये एक आपको फॉर्म दिख जाएगा जिसमें आपका इधर board of technical education Uttar Pradesh का लोगो और यहाँ पे जो आपकी फ़ोटो क्लिक हुई है वो फ़ोटो, और यहाँ पे सारे आपके विषय की डिटेल, आपका login ID, name, contact number, email ID, सारी डिटेल आपको दिखेगी, जिसको आप चाहें तो प्रिंट करके या सेव करके अपने पास सुरक्षित रख सकते हैं। इसके बाद से क्या करना है, इस विंडो को बंद कर देना है। आप अपना पूरा बंद करके बाहर निकल जाइए और दोबारा से आपको जो है कि क्या करना होगा, again U P B T exam dot in type करना है और दोबारा से आपको ये वाला पेज खोल लेना है। अब रजिस्ट्रेशन चूँकि आपका हो चुका है, फिर से वही एनरोलमेंट नंबर और पाँच डिजिट का password डाल के आप कंटिन्यू कीजिए। कंटिन्यू जब करेंगे आप तो आपका जो है कि ये स्क्रीन दिखाई देगा जिसमें आपके मॉक टेस्ट की, अभी चूँकि मैंने मॉक टेस्ट किया है इसलिए मॉक टेस्ट का दिखा रहा है, दो मॉक टेस्ट हम मैक्सिमम दे सकते हैं और अभी तक यहाँ पे टेस्ट टेकन में ज़ीरो दिखा रहा है, थर्टी मिनट का मॉक टेस्ट है।
अब हम मॉक टेस्ट देने के लिए तैयार हैं और यहाँ पे कंटिन्यू पे हम क्लिक करेंगे या हाथ से मोबाइल से ले रहे हैं तो टच करेंगे। जो ही कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आपका ये सारे सिस्टम, आपका कैमरा, माइक्रोफोन, ब्राउज़र की जो सेटिंग है, इंटरनेट की, इस पे सब कुछ चेक करेगा। या तो आपको यहाँ पे प्रोसीड नाउ पे क्लिक करना है। जो ही आप प्रोसीड नाउ पे क्लिक करेंगे, ये सारे ग्रीन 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 चारों पे टिक लग जाएगा और यहाँ पे कंटिन्यू का ऑप्शन आ जाएगा। आप कंटिन्यू पे जब क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद ये आपसे कहेगा कि अपना जो मोबाइल है वो लैंडस्केप मोड में कीजिए। अब लैंडस्केप मोड का मतलब ये है कि जैसे आप मोबाइल सामने से देख रहे हैं उसको घुमा दीजिए, घुमा दीजिए, घुमा देंगे तो जो है कि वो लैंडस्केप मोड में हो जाएगा। अब आपका टेस्ट इसके बाद से जो ही आप लैंडस्केप मोड में करेंगे, ये आपका एक निर्देश जिसको आप कहेंगे, पूरा इंस्ट्रक्शंस आपको मिलेगा जिसको आप पढ़िए। पढ़ने के बाद ये जो व्हाइट कलर का यहाँ पे बॉक्स दिख रहा है, जिसको मैंने रेड कलर से यहाँ पे टिक मारा हुआ है, यहाँ पे आपको टच करना है। टच करने के बाद अब यहाँ पे जो प्रोसीड नाउ का बटन है, ये प्रोसीड नाउ का बटन पहले तो ये ग्रे कलर का दिखाई देगा आपको। सब कुछ पढ़ने के बाद जब आप एग्जाम दे रहे होंगे तो जो ही आपके एग्जाम का टाइम शुरू होगा, टाइम शुरू होने पर यह प्रोसीड नाउ जो ग्रे कलर का दिख रहा था वो अपने आप ग्रीन कलर का हो जाएगा। जबकि मॉक टेस्ट में ऐसा नहीं है। मॉक टेस्ट जब भी आप देंगे वहां सब पे टिक करेंगे, उसके बाद से ये जो है कि ग्रीन कलर का हो जाएगा और आप प्रोसीड नाउ पे क्लिक कर सक करके आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन जब आप परीक्षा दे रहे होंगे तो चूंकि परीक्षा में आप पंद्रह मिनट पहले से लॉगिन कर सकते हैं और जैसे आपका पेपर जब शुरू हो रहा है उससे आधे घंटे तक आप लॉगिन कर सकते हैं। पंद्रह मिनट पहले से लेके एग्जाम शुरू होने के आधे घंटे के अंदर आप कभी भी एग्जाम में सम्मिलित हो सकते हैं, आ जाएंगे लॉगिन करके और ये प्रोसीड नाउ पे आप आ सकते हैं। जो ही प्रोसीड नाउ पे क्लिक करेंगे, प्रोसीड नाउ पे क्लिक करने के बाद आपका एग्जाम आ जाएगा। यहाँ पे आपके क्वेश्चंस और उसके जो है कि ऑप्शंस दिखने लगेंगे जिस पे आपको टिक करना है। टिक करने के बाद यहाँ पे आपका नेक्स्ट बटन भी आएगा, प्रीवियस पे भी जा सकते हैं, नेक्स्ट पे भी जा सकते हैं। अब इसी में प्रॉक्टर का भी मैसेज आ जाता है। कई बार ऐसा हो रहा है कि जो है कि एंड टेस्ट, यहाँ पे कॉर्नर पे एंड टेस्ट बटन का बटन आ रहा है जो कि गलती से छात्रों से दब जा रहा है। तो जब भी गलती से एंड टेस्ट आपसे दब जाए तो यह कंफर्मेशन मांगता है कि क्या आप वाकई अपना टेस्ट समाप्त करना चाहते हैं। उस पर भी बच्चे ध्यान नहीं दे रहे हैं, यस एंड एंड कर दे रहे हैं, जिसकी वजह से उनका टेस्ट ऑटोमेटिकली सबमिट हो रहा हो जा रहा है। इसलिए इस जब भी क्वेश्चन देखें, चूंकि मोबाइल में आप परीक्षा दे रहे हैं तो आपको बड़े सावधानी से परीक्षा देनी होगी। क्यों? क्योंकि टच स्क्रीन मोबाइल है, पता चला गलती से भी आपसे कहीं दूसरी जगह टच हो गया और आपका एग्जाम सबमिट हो जाएगा, जो कि दोबारा शुरू नहीं हो पाएगा।
तो इस तरह से जो है कि क्या कहते हैं, जब आप क्वेश्चन पूरा कर लें तब आप एंड टेस्ट कर लें और यहाँ पे कंफर्मेशन मांगेगा। इन केस यदि आप सबमिट नहीं भी करते हैं तो भी जो है एग्ज़ाम खत्म होने के पंद्रह मिनट बाद सिस्टम अपने आप आपका जो है कि टेस्ट जितने भी आप क्वेश्चन किए रहेंगे वो अपने आप सबमिट हो जाएगा। तो इस तरह से जो ही आप एंड करेंगे टेस्ट, आपके पास मैसेज आ जाएगा टेस्ट सबमिटेड सक्सेसफुली। ये तो हो गई मोटा मोटी परीक्षा की बात, आप परीक्षा देंगे कैसे। अब मैं थोड़ी देर जो है कुछ बात करूँगा तमाम तरह की, जिस तरह की छात्रों के पास परेशानियाँ आ रही हैं उससे रिलेटेड मैं बात करूँगा। उससे रिलेटेड मैं बात ये करूँगा किस किस तरह के मुझे अभी तक परेशानियाँ मिली हैं। बच्चा कहता है कि सर मेरा तो लॉगिन ही नहीं हो पा रहा है, इसका मतलब क्या है? लॉगिन नहीं हो पा रहा है मतलब बहुत बच्चों की मैंने ऐसी चीजें देखी हैं जो इन दो दिनों में जो मेरे पास लगातार फोन कॉल्स आ रही हैं, उसमें मैंने देखा कि बच्चा यूराइज पोर्टल पे लॉगिन करने की कोशिश कर रहा है। जबकि मैं एक चीज क्लियर कर दूँ, यूराइज पोर्टल से केवल और केवल परीक्षा से पहले अपना लॉगिन करके यूजर आईडी password नोट कर लीजिए, टाइम टेबल नोट कर लीजिए, इसके अलावा यूराइज पोर्टल का कोई भी यूज नहीं है। तो परीक्षा के दौरान आप यूराइज पोर्टल पर लॉगिन नहीं करेंगे, मल्टीपल लॉगिन्स करेंगे तो जिसकी वजह से भी परेशानियाँ आ रही हैं। सिंपल आप U P B T exam dot in type कीजिए, एंटर कर दीजिए। आपको यदि टाइप करने में दिक्कत हो, यदि आपको टाइप करने में भी दिक्कत आ रही है तो मैं एक और सिंपल सा तरीका बता देता हूं। आप सिंपल यूराइज का होम पेज खोलिए। यूराइज का होम पेज जो ही खोलेंगे, यहाँ सबसे ऊपर ही यहाँ पे ऑनलाइन बीटी एग्जाम न्यू करके सबसे ऊपर ऑनलाइन बीटी एग्जाम जो है करके आ रहा है। ऑनलाइन बीटी एग्जाम पे जैसे ही क्लिक करेंगे वो आपको टाइप भी करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आप सीधे यहाँ पे लॉगिन आईडी password डाल के आगे की तरफ बढ़ सकते हैं। तो ये वाली प्रॉब्लम आपकी समाप्त हो जाएगी कि सर लॉगिन नहीं हो रहा है। अब दूसरे तरह की जो समस्या आ रही है कि सर मैंने लॉगिन किया लेकिन लिखा लिख के आ रहा है कि योर टेस्ट इज एक्सपायर्ड. इसका मतलब यह है कि आपको जो लॉगिन करने का समय दिया गया है, एग्जाम शुरू होने से पंद्रह मिनट पहले से लेकर एग्जाम शुरू होने के आधे घंटे बाद तक के बीच में यदि आप लॉगिन करेंगे तो लॉगिन कर लेंगे तो टेस्ट एक्सपायर्ड कभी भी नहीं दिखाएगा। तो यह कोशिश कीजिए कि पंद्रह मिनट पहले आप लॉगिन कर लीजिए, लॉगिन करके सारे निर्देश वगैरह पढ़िए ताकि आप समय से आपका जो है कि परीक्षा स्टार्ट हो सके। तो ये भी आ, कोई समस्या नहीं है, इसमें आपको जो है कि थोड़ा सा सतर्क रहना पड़ेगा। आप समय से लॉगिन करिए। अब आधे घंटे बाद एग्जाम शुरू होने के बाद यदि आप लॉगिन करने की कोशिश करेंगे तो जो है कि दिक्कत आएगी। एक समस्या और आई कि सर मैं लॉगिन था, और मेरा नेट चला गया, लाइट चली गई, जिसकी वजह से मेरा सिस्टम बंद हो गया। तो इसमें बिल्कुल परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। यदि ऐसा होता है आपके साथ तो आप दोबारा से जो है कि अपना डिवाइस ऑन कीजिए। ऑन करने के बाद दोबारा से आप लॉग इन करिए U P B T exam dot in खोल के या डायरेक्ट लिंक पे क्लिक करके, तो आप सीधे लॉगिन करेंगे तो आपकी परीक्षा वहीं से स्टार्ट हो जाएगी जहाँ पे आपने छोड़ा था। आपका एक भी किया हुआ क्वेश्चन इधर उधर नहीं होगा, जो आपने क्वेश्चन कर लिया है वो हमेशा बना रहेगा। तीसरे तरह की एक और प्रॉब्लम जो सामने आई है वो आई है कि सर इनवैलिड रिक्वेस्ट दिखा रहा है। इनवैलिड रिक्वेस्ट दो कंडीशन में दिखा सकता है। पहला तो यह है कि आप यूआरएल गलत डाल रहे हैं, यानी कि जो U P B T exam dot in है उसकी स्पेलिंग वगैरह मिस्टेक कर रहे हैं तो उसमें जो है इनवैलिड रिक्वेस्ट आ सकता है। और एक दूसरी कंडीशन ये है कि आप टेस्ट दे रहे हैं, टेस्ट देते समय रिफ्रेश कर देते हैं पेज को, तो भी इनवैलिड रिक्वेस्ट का आप आ, की प्रॉब्लम आ सकती है, जिसकी वजह से भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप दोबारा से लॉग इन कीजिए और दोबारा से आपका वहीं से टेस्ट स्टार्ट हो जाएगा। तो ये मोटा मोटी इतने तरह की समस्याएँ आ रही थी, जिसको उम्मीद करता हूँ कि मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। तो उम्मीद करता हूँ कि आगे की परीक्षाएँ आपकी अच्छी जाएँगी, कोई भी पेपर आपका छूटेगा नहीं, किसी भी पेपर में आपको परेशानी नहीं आएगी। धन्यवाद और बेस्ट ऑफ लक।